एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त Prabhat Kumar Singh, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Junior English Grammar के exercise 27 के सॉल्यूशन को लेकर। तो जानते हैं इसमें क्या-क्या है आखिर। सबसे पहले डायरेक्शन आपके बुक में दिया होगा, लुक एट द सॉरी <laughs> यहाँ पर फॉक्स हो गया, बॉक्स होगा। Look at the box and answer the questions given below. तो एक बॉक्स दिया हुआ है, खैर उस बॉक्स को मैंने यहाँ प्रिंट नहीं किया है और मैं सीधा इस, उस बॉक्स में से एक्चुअली क्या है कि छांटना है। क्या क्या छांटना है, तो क्वेश्चन वन में है कि आपको मैस्कुलिन जेंडर उस बॉक्स से छांटना है, दूसरा फेमिनिन जेंडर है, तीसरा कॉमन जेंडर है और चौथा जो है वो ऑल जेंडर्स छांटना है। तो सीधा यहाँ पर हम लोग इसको छांटने का काम करेंगे, बॉक्स इसलिए मैंने नहीं दिया है। तो अब क्या क्या है मैस्कुलिन में, उस डब्बे में क्या क्या है, ज़रा इसको इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि इसमें आपको कुछ सरप्राइजिंग मिलेगा, ठीक है। तो हीज़, ही और हिम, ये जो है आपको मैस्कुलिन जेंडर है यानी कि पुल्लिंग है। फिर है इसमें pick out the pronouns of feminine gender from the box. तो यहाँ पर शी और हर, ये दो ही हैं इसमें, ऊपर तीन थे, बाकी दो, uh, इसमें दो है। आगे थोड़े ज़्यादा आपको मिलेंगे, तो इसलिए थोड़ा सा इसको मैंने कहा है आपको कि आप इसको ध्यान से ज़रूर देखें कि आ, तीसरा में है कि pick out the pronouns of common gender. सबसे पहले समझिए कॉमन जेंडर क्या होता है। कॉमन जेंडर आपको मालूम होगा कि कोई ऐसा नाम जिससे कि आपको, या नेम हो चाहे नाउन हो या प्रोनाउन हो, जिसको बोलने पर ही मान लीजिए वो वह चीज़ जो है, वह व्यक्ति जो है, या तो पुल्लिंग हो चाहे स्त्रीलिंग हो, मैस्कुलिन हो या फेमिनिन हो, लेकिन उस वर्ड को बोलने पर वो क्लियर ना हो। जैसे नाउन की बात करें तो आप टीचर, टीचर मेल है कि फीमेल है आपको नहीं पता, सिटीजन यानी नागरिक नहीं पता, डॉक्टर नहीं पता, तो ऐसा शब्द जिसको बोलने से, तो उसी प्रकार से आपको इसमें भी है। तो मी, जैसे कि मान लीजिए यहाँ मी जो है कॉमन जेंडर हो जाएगा, क्योंकि जैसे कोई लड़की है वो भी कहेंगी गिव it to me कि यह मुझे दो, कोई लड़का होगा वो भी कहेगा गिव it to me. इसी प्रकार यू, तुम, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, हम दोनों को कहेंगे you. Our हमारा, चाहे हम सब मेल हो चाहे फीमेल हो, सबके लिए होगा। अस हम लोगों का वैसे ही होगा, हु इसी प्रकार से होगा, हुम भी दोनों के लिए होगा, your self भी दोनों के लिए होगा, यानी मैस्कुलिन फेमिनिन यानी कि कॉमन जेंडर होगा। आई भी वही है, लड़की भी बोलेगी I am going, लड़का भी बोलेगा I am going. Everybody चाहे बॉय हो चाहे गर्ल हो, इसी प्रकार एनी वन। तो ये है। अब चौथा क्वेश्चन कहता है कि pick out the pronouns use for all genders. All में देखिए एक मिसिंग है इसमें, ऑप्शन में आपको चार दिया है, लेकिन देखिए वही मैंने लास्ट में दिया है, एक न्यूट्रल जेंडर होता है नपुंसकलिंग, आप जानते होंगे, पहले आ जाइए तो दिस, दिस क्या कहेंगे, this is Ram, this is Shyam, this is Sita, और न्यूटर के लिए भी कहेंगे दिस इज़ माई पेन, ठीक है, दिस इज़ अ पेन। तो ये ऑल जेंडर के लिए जो आ जाए है ना, मैस्कुलिन के लिए, फेमिनिन के लिए और न्यूटर जेंडर के लिए। दैट भी वैसे ही होगा, वाट भी वैसे ही होगा, दे भी वैसे ही होगा। प्लूरल में नपुंसकलिंग का भी दे हो जाता है, जैसे दिस इज़ अ पेन, लेकिन है ना दे, दे आर कॉस्टली, वे कीमती है। वैसे दोस्त से भी चलेगा बट दे भी होता है। देम भी वैसे ही है, ईच भी वैसे ही है, आइदर भी वैसे ही है और बोथ भी वैसे ही है। ये सब जेंडर में काम आएगा। अब जो मैंने कहा था कि लास्ट तक आप इस वीडियो को देखना, उसका मेन रीज़न ये था कि उस बॉक्स में ये सब चीज़ें भी दी हुई है, इट, नथिंग, विच, इटसेल्फ, लेकिन इसके लिए कोई ऑप्शन ये नहीं दिया था कि आपको मतलब ये चीज़ें एक्स्ट्रा है, मैंने यहाँ लिख दी है ना कि ये एक्स्ट्रा है, तो एक्स्ट्रा है तो उसमें देना चाहिए कि भाई आपका जो है मतलब कि ये जेंडर है या नहीं है, अन्यथा कन्फ्यूज़न आप लोगों को हो गई होगी। कुछ नहीं, ये सब जो है वो न्यूटर जेंडर के है, मैंने लिख दिया है, ये इट, नथिंग है ना, विच, इटसेल्फ, ये चार, चार जो है वो एक्स्ट्रा है और ये न्यूटर जेंडर के है। आपके ऑप्शन में था, बॉक्स में इतने बच जाने चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा और आपके अब सही हो, हो गए होंगे। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे ताकि हम आगे वीडियोस बनाते रहें इसी प्रकार से। और हाँ, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ में प्रेस कर दें बेल आइकन को, जिससे कि इसी प्रकार grammar एंड translation के वीडियोज आप सभी को मिलते रहें। और हाँ, एक बात और आ, कि यदि आप इंग्लिश बुक से रिलेटेड पढ़ना चाहते हो CBSE क्लास 8 से 12 या Bihar Board Intermediate, तो मेरा दूसरा चैनल भी है जिसका नाम है पीके मंत्रा इंग्लिश क्लासेस। उसका लिंक भी आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में भी है, वहाँ से जाकर आप उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।